हेलो फ्रेंड्स, तो हम देख रहे थे अपनी filtration pharmaceutical engineering की। तो आज की वीडियो में हम अपने बचे हुए टॉपिक सारे Cover करने वाले हैं। तो हमारे ये पांच टॉपिक रह गए हैं, इन सभी को हम Cover करेंगे। तो हमारा ऑलमोस्ट filtration है वो कम्प्लीटली हमने Cover कर चुके हैं और हम इसके दो इक्विपमेंट के बारे में अभी डिस्कस कर चुके हैं, plate and frame filter के बारे में और filter leaf. तो ये सारी की सारी वीडियोस हैं वो आपको प्लेलिस्ट के अंदर मिलेंगी, ये सब आपको प्लेलिस्ट डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी और जो भी ये नोट्स होंगे सारे अब तक के वो सारे के सारे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो एक बार डिस्क्रिप्शन जरूर विजिट करें, बाकी आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें, वहाँ आपको सारे नोट्स मिल जाएंगे। तो चलिए समझते हैं हम। तो सबसे पहले हमारा है rotary drum filter. तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये थोड़ा यूनिक है, मतलब अलग तरह से इसमें filtration होती है। क्या होती है, कैसे होते हैं, समझ लेते हैं। तो हमारा जो प्रिंसिपल है वो तो हमारा सभी सीव लाइक मैकेनिज्म पे काम करता है। मतलब वही है कि एक हमारा filter media है, उसमें थोड़े थोड़े छोटे छोटे पोर साइज हैं और वहाँ से क्या होगा, हमारा जो सॉलिड रेजिड्यू है वो ऊपर ऊपर रह जाता है और लिक्विड हमारे क्या होते हैं, नीचे पहुँच जाते हैं। अब नाम से ही हमको पता लग रहा है क्या है ये, rotary drum filter. अब यूनिक क्यों है ये? यूनिक इसलिए क्योंकि इसमें हमारे साथ के साथ कंप्रेशन हो रहा है, साथ में ड्राइंग भी हो रही है और साथ ही में हमारा क्या होता है, रिमूविंग the filter cake. तो इतने सारे काम एक साथ होते हैं। अब होता कैसे, कंस्ट्रक्शन क्या है, इसको हम समझ लेते हैं। तो कंस्ट्रक्शन में आप देखिए, ये हमारा एक मेटल का पूरा का पूरा स्टेनलेस, मतलब मेटल का पूरा का पूरा सिलेंडर लाइक स्ट्रक्चर होता है, जो हमारा क्या है, हॉरिजॉन्टली इस तरह से हमारा रखा हुआ है पूरा का पूरा हॉरिजॉन्टली। अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि यहाँ पे आप देखेंगे अलग अलग हमारे सेक्शन बटे हुए हैं और जो ये पूरा का पूरा हमारा ड्रम है, ड्रम लाइक स्ट्रक्चर, इसके पूरे ऊपर हमारे क्या लगा हुआ है, फिल्टर क्लॉथ लगा है। मतलब यहाँ फिल्टर क्लॉथ हमारा यूज किया जाता है एज अ filter media, यानी कि यहाँ पे filtration किसके द्वारा होगी, हमारी फिल्टर क्लॉथ के द्वारा होती है, पहली बात है। अब क्या है, यहाँ पे हमारे सेक्शन बटे हुए हैं अलग अलग। तो आप यहाँ से यहाँ तक देखेंगे तो ये हमारा हो जाता है पिकअप जोन, मतलब यहाँ से हमारा जो पार्टिकल है वो इनलेट किया जाएगा। फिर हमारा ये हो जाता है ड्रेनिंग जोन, ड्रेनिंग मतलब यहाँ से ये अंदर जाएगा हमारा मटेरियल। फिर ये हमारा हो जाता है वॉशिंग जोन, मतलब जो हमारी यहाँ पे स्लरी वगैरह चिपक जाती है, इसके साथ अटैच हो जाती है, उसको वॉश करने के लिए हमारा ये वॉशिंग जोन है यहाँ वाटर के द्वारा, सॉरी स्लरी नहीं, जो केक होता है हमारा वो। फिर ये हमारा आता है ड्राइंग जोन, मतलब यहाँ पे वो हमारी अच्छे से सूख जाती है। और ये केक रिमूवल जोन, यहाँ पे हमारा एक लगा होता है स्क्रैपर नाइफ, वो क्या करता है, इसको कट कर देता है, ठीक है फ्रेंड। और एक हमारा होता है ये स्लरी ट्रफ, इसमें से क्या होता है, हमारा ये जो ड्रम है इसको इसमें डिप कर दिया जाता है और डिप करके क्या होगा, ये जो स्लरी हमारी वो इसमें इंट्रोड्यूस होगी, मतलब अंदर जाने लगेगी। तो ये इसकी क्या है, कंस्ट्रक्शन है। अब फाइनली इन सब का जो कनेक्शन है, यहाँ से मतलब जो हमारा filtration एंटर हो रहा है, इन सब का कनेक्शन हमारे अंदर यहाँ पे एक वो लगा होता है पाइप, उसके होता है। तो हमारा जितना भी फिल्ट्रेट जो निकलता है वो हमारा सारा का सारा अंदर जाता है और अंदर से हमें एक पाइप के द्वारा रिसीवर में मिल जाता है। और यहीं पे हमारा एक पाइप वो कनेक्ट होता है रोटेटिंग वाल्व, वो क्या करता है, इस ड्रम को रोटेट करता है और हमारा ड्रम रोटेट किस साइड करता है, ऐसे हमारा ड्रम रोटेट करेगा। मतलब आप देखें इस तरह हमारा ड्रम रोटेट करता है। तो ये हमारा सारा कंस्ट्रक्शन है। वर्किंग देख लेते हैं क्या होती है इसकी।
अब वर्किंग भी हमारी पार्ट वाइज ही बटी हुई होती है, तो किस तरह पहले हमारा क्या है पिकअप जोन, तो हमारी वर्किंग स्टार्ट होती है यहीं से कि हमारा ड्रम जो है वो डिप किया जाता है इस स्लरी में, ये आपको स्लरी ट्रप दिख रहा है इसमें। उसके बाद जो ड्रम की स्पीड होती है वो एक मिनट में एक राउंड से भी कम होती है, मतलब एक पूरा यहाँ से शुरू होगा तो वापस यहाँ नहीं आएगा एक मिनट के अंदर, मतलब एक मिनट से ज़्यादा लग जाती है इसको एक राउंड होने में, ठीक है। उसके बाद हम इसको यहाँ डिप करके वैक्यूम को रेडी कर देते हैं और वैक्यूम जैसे ही चालू होता है हमारा ये फिल्टर यहाँ पे क्या स्लरी को अपने यहाँ पे चिपकाने लगता है ये ड्रम, और यहाँ पे ये अटैच हो जाती है। फिर ये ऊपर यहाँ पहुँचेगी, जैसे ही ड्रेनिंग यहाँ पे पहुँचती है हमारा जो केक है वो ड्रेन होना शुरू हो जाता है, मतलब सूखना, और अंदर सॉरी मतलब वो हमारा जो लिक्विड है वो यहाँ से हमारा अंदर जाने लगता है और लिक्विड हमारा पूरा का पूरा अंदर चला जाता है और जो हमारा केक है वो यहाँ ऊपर आ जाता है। फिर आ गया हमारा वॉशिंग जोन। यहाँ पे क्या होगा, हम यहाँ पानी के स्प्रे यहाँ पे डाले जाते हैं, इससे क्या होगा जो हमारा एक्सेस अमाउंट में जो हमारा केक होता है वो हमारा छुट जाएगा और जो बचा हुआ हमारा फिल्ट्रेट है वो तो हमारा यहाँ से अंदर चला ही गया। फिर ये बचा हुआ जो थोड़ा बहुत केक यहाँ रह जाता है वो हमारा यहाँ आ जाता है, यहाँ हमारा होता है ड्राइंग जोन। तो इसमें क्या हो जाएगा, वो अच्छे से हॉट एयर की हेल्प से पूरा का पूरा हमारा ड्राई हो जाता है, सूख जाता है। फिर यहाँ हमारा आएगा केक रिमूवल जोन। यहाँ पे ये स्क्रैपर नाइफ, इसको डॉक्टर नाइफ भी बोलते हैं, ये क्या करेगा उसको कट करता जाएगा और ये यहाँ से हमारा अलग किसी रिसीवर में हमको अलग मिलेगा। तो क्या हुआ कि यहाँ अंदर से तो हमारा क्या हो गया पूरा का पूरा फिल्टर फिल्ट्रेट जो हमारा मतलब मेन लिक्विड है जो फिल्ट्रेट हो गया वो हमें अंदर मिल गया, और जो हमारा सॉलिड रेजिड्यू है एक तरह से केक रिमूवल वो हमें यहाँ पे मिल जाएगा केक। तो इस तरह हमारा ये पूरा का पूरा काम करता है और इतने सारे इसके अंदर काम हो जाते हैं। तो ये हमारा सिंपल था rotary drum filter. यूजेस क्या है कि ये हम मतलब हाई हाई पोर्शन वाले जो सॉलिड होते हैं बड़े बड़े उसमें इसको यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद ये कैल्शियम कार्बोनेट इनकी filtration में भी यूज़ करते हैं। एडवांटेज क्या है कि लेबर कॉस्ट इसमें लो होती है क्योंकि ये ऑटोमेटिक चलता रहता है, फिर filtration लार्ज सरफेस में हो जाती है और केक हमारा साथ के साथ रिमूव हो रहा है। डिसएडवांटेज क्या है कि एक्सपेंसिव होता है बहुत ज़्यादा और केक वगैरह कभी कभी टूटने के चांस होते हैं। अब अपना दूसरा समझते हैं, दूसरा हमारा है meta filter. तो यहाँ पे हमारा जो मैकेनिज्म है वो हमारा काम करता है सरफेस filtration का, मतलब वही एज अ सीव की तरह सीव लाइक मैकेनिज्म है कि अंदर जाएगा, पोर साइज छोटा होता है, सॉलिड रेजिड्यू से तो हमारा सॉलिड ऊपर अटक जाता है। कंस्ट्रक्शन देखते हैं तो हमारे एक तरह से आपको रिंग टाइप दिख रही होगी, ये रिंग है हमारा और ये प्रोजेक्शन, ये मतलब क्या है एक के ऊपर ऐसी रिंग हमारी यहाँ पे आप देख रहे होंगे रखती जा रही है एक के ऊपर एक, इस तरह से हमारी ये पूरी की पूरी यहाँ पे आ गई है, ठीक है फ्रेंड। और ये हमारा यहाँ नीचे का एंड कैप है और ये हमारा क्या है आउटलेट है, यहाँ से हमें क्या मिलेगा अपना फिल्ट्रेट मिलेगा। और ये स्प्लिटिंग पेन है, मतलब यहाँ से आप इसको अलग कर सकते हो, यहाँ से आप इसको जोड़ सकते हैं। इस तरह से ये हमारी पूरी कंस्ट्रक्शन होती है। करना क्या है, सिर्फ ये हमारे क्या है ग्रूव लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, तो इसको आप क्या करेंगे जैसे ही हम डिप करेंगे, अब इसकी वर्किंग देख लेते हैं। तो सिंपल हमारी क्या है कि इसको हम क्या करते हैं वेसल में रख देते हैं, जिस वेसल में हमें लिक्विड करना है। उसके बाद इसमें स्लरी जो है पंपिंग के द्वारा इसमें ऊपर जाती है और क्या होता है वैक्यूम वगैरह इसमें अप्लाई कर ही देते हैं, इस वजह से क्या होगा स्लरी हमारी अंदर जाती है। अब जो स्लरी इसमें पास हो गई है तो जो इसके जो डायमीटर है, पहले ये देखिए आप, थिकनेस इसकी थी जीरो पॉइंट एट, इनसाइड डायमीटर मतलब जो अंदर से हमारी वो है पंद्रह एम एम और आउटर साइड में है ट्वेंटी टू एम एम।
तो जो इनके बीच में थोड़ी सी स्पेस बनती है वो स्पेस हमारी होती है 0.2 mm। तो आपको जो ये दिख रही है ना, इसी के द्वारा हमारी मेन filtration होती है कि जो हमारे सॉलिड रेजिड्यू हैं जो इससे बड़े होते हैं वो हमारे अटक जाते हैं और 0.2 mm है तो जो हमारा लिक्विड वगैरह है वो पास हो जाएगा हमें और फिल्ट्रेट हमारा यहाँ से बाहर निकल जाता है और सॉलिड के जो रेजिड्यू मतलब जो फिल्टर केक है हमारा वो बाहर हमारा रह जाता है। तो सिंपल हमारा ये इतना सा होता है कि हमारा जो क्लियर लिक्विड है वो राइज हो जाता है, ऊपर निकल जाता है और रिसीवर में हमको मिल जाता है। और जो स्लरी हम पास कर रहे हैं उसमें जो हमारा मेन केक है वो हमारा क्या रह जाता है बाहर, तो यहाँ से अंदर जाके हमारा ये निकल जाता है। तो इतना सिंपल ये हमारा क्या है meta filter है। यूजेस क्या है इसमें कि ये हमारी सिरप की क्लैरिफिकेशन में यूज़ करते हैं। क्लैरिफिकेशन मतलब सिरप में जो छोटे छोटे सॉलिड के रेजिड्यू है वो एक परसेंट से भी कम हो। उसके बाद जो इंजेक्टेबल वाले सॉल्यूशन होते हैं उसमें यूज़ करते हैं, इंसुलिन वगैरह बनाने में यूज़ करते हैं। एडवांटेज क्या है कि ये हमारा हाई प्रेशर में यूज़ करते हैं हम और इसकी रनिंग कॉस्ट होती है वो थोड़ी लो होती है क्योंकि इसमें filter media हम यूज़ नहीं करते हैं। जो हमारे वो मैट स्टेनलेस जो हमारे वो बने होते हैं उन्हीं के बीच में जो हमारी गैप बनती है जीरो पॉइंट टू एम एम की, उसी के बीच से हमारी क्या होती है filtration होती है। अब क्या है कि इट इज़ एक्सट्रीमली वर्सेटाइल होता है ये थोड़ा, क्योंकि सबसे ज़्यादा थोड़ा क्या है अलग है और डिफिकल्ट है, अलग है सॉरी। अब हम अपना तीसरा समझ लेते हैं, हमारा है cartridge filter. तो एक तरह से ये देखा जाए तो इसका प्रिंसिपल देखते हैं तो ये एक पोरस मेम्ब्रेन होती है जो हमारी दो फिल्टर से कनेक्ट, मतलब एक उसमें प्री फिल्टर भी हो रहा है और एक membrane filter हो रहा है। तो इन दोनों का कंबाइन करके एक सिंगल यूनिट बनाई गई है, उसके द्वारा हमारी क्या है मेन filtration होती है। अब कंस्ट्रक्शन देख लेते हैं तो आपको ये पूरा दिख रहा होगा, ये हमारा एक सिलेंड्रिकल फॉर्म में होता है पूरा का पूरा, और ये डिस्पेसर होता है और चेंजेबल होता है, मतलब इसके अंदर ये जो हमारी मेन है ना ये हम चेंज कर सकते हैं। क्या क्या होता है अब हम देख लेते हैं। तो यहाँ से हम अपना स्लरी एंटर करेंगे, यहाँ से हमारा फिल्ट्रेट है वो आउटलेट हो जाता है। अब आप गौर से देखेंगे तो यहाँ से हमने स्लरी डाला, उसके बाद जो ये स्लरी है ना वो ये है हमारी मेन यूनिट, जो मतलब cartridge filter है वो ये है, ये चीज़ है, ये हमारा पूरा का पूरा है वो फिल्टर की असेंबली है। हम पूरे फिल्टर को कैसे लगाते हैं, जो हमारा मेन cartridge filter है वो हमारी क्या है ये और ये दो यूनिट हमारी यहाँ लगी हुई है। अब यहाँ से हमारा क्या है स्लरी इनके अंदर एंटर करता है। अब स्लरी जब एंटर करेगा तो जो हमारा फिल्ट्रेट है मतलब लिक्विड लिक्विड है वो इसके अंदर पहुंच जाता है और यहाँ से होता हुआ वो इस वाले सेक्शन में आ जाता है और ये हमारी क्या है फिल्ट्रेट आउटलेट, मतलब लिक्विड हमारा यहाँ से बाहर निकल जाता है। और जो हमारा सॉलिड के जो केक बचता है बाहर, इसके अंदर तो जाएगा नहीं केक, तो वो केक हमारा यहाँ से नीचे गिरते गिरते यहाँ पे इकट्ठा हो जाता है और फिर हम इसको यहाँ से इसको ओपन करके हमारा ये केक है इसको हम बाहर निकाल देते हैं। अब हम इसके अंदर को देखते हैं क्या है, तो ये हमारी मेन यूनिट है। अब हम इसको यहाँ पे अगर देखें तो आप गौर से देखेंगे यही हमारा हमने यहाँ बाहर उठा लिया है। ये नीचे वाले एंड हमारे ये रहा एंड कैप मेटल कैप का, ऊपर वाला हमारा एंड ये रहा, और ये ऊपर से जो फिल्ट्रेट निकल रहा था वो हमारा ये रहा फिल्ट्रेट आउटलेट, ठीक है फ्रेंड। और ये बीच में हमारा ये है। अब ये हमारी दो चीज़ों से मिलके बनी होती है, ये आपको समझना है, ये मेन है। और ये हमारी किससे होती है, पॉलीप्रोपिलीन प्रोटेक्टिव लेयर, ये हमारी सबसे ऊपर इसकी ये लेयर होती है। फिर इसके अंदर हमारा आया, ये आया हमारा प्री फिल्टर, जो मैंने बताया था दो होते हैं, प्री फिल्टर आया, यहाँ से हमारा जब स्लरी पास हो गया तब हमारा ये पहुंचता है membrane filter में, और इसके हमारा वही पोर साइज होता है जीरो पॉइंट टू मिलीमीटर।
तो इससे हमारे जो पार्टिकल हैं स्लरी के जो बड़े बड़े पार्टिकल है वो हमारे पास नहीं कर पाएंगे और हमारा फिल्टर केक है वो क्या रह जाता है, बाहर रह जाता है, और हमारा मेन फिल्टरेट है वो यहाँ अंदर पहुँच जाता है। फिर वो हमारा इसमें से पास करता है इनर सपोर्ट कोर में और फाइनली फिर वो हमारा इस बीच वाले यहाँ पे पहुँचता है जगह पे और यहाँ से हमारा मेन जो फिल्टरेट बनता है वो हमारा यहाँ से बाहर निकल जाता है। तो ये हमारा होता है नॉन फिब्रस सपोर्ट नेट है, इसमें हमारा पहुंच के बाहर निकल जाता है। तो इतनी सारी सेफ्टी के बाद ये हमारा फिल्ट्रेट बाहर निकल जाएगा इसमें से और जो हमारा मेन स्लरी के ऊपर का केक केक जो है वो हमारा नीचे यहाँ पे गिरता रहता है। इस तरह से ये हमारा पूरा वर्किंग करता है और यही इसकी कंस्ट्रक्शन है। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम इसके यूजेस समझ लेते हैं क्या है। तो ये हमारा क्या है कि ये फिल्टर स्लरी को यूज कर, सॉरी ये नहीं है, जो हमारी पेरेंटल और ऑप्थेल्मिक यूजेस होते हैं, मतलब जो इंजेक्शन वगैरह बनते हैं और ऑप्थेल्मिक आंखों की जो दवाइयाँ वगैरह बनती हैं उनके लिए जो फ्री सॉल्यूशन बनता है, इसमें हम मतलब एक्टिव ड्रग बाद में डालते हैं तो वो फ्री सॉल्यूशन हमारा इसके द्वारा प्रिपेयर किया जाता है। किसके द्वारा? हमारा cartridge filtration के द्वारा। एडवांटेज क्या है इसके कि ये हमारा स्टेनलेस स्टील का होता है, इसलिए मतलब अगर हम स्टेनलेस स्टील का इसको यूज करें वो वाला तो हम इसको ऑटोक्लेव भी कर सकते हैं, मतलब स्टेरिलाइजेशन प्रोसेस हो जाएगी इसमें साथ में। उसके बाद क्या है कि ये रैपिड होता है, मतलब फास्ट हम इसको डिसेंबल कर सकते हैं, फिर हम इसमें वो नया यूज कर सकते हैं, filter media दूसरा बदलो फिर से हम इसको यूज कर सकते हैं। डिसएडवांटेज क्या है कि ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव होता है क्योंकि इसमें डिस्पोजल एलिमेंट होता है, जो मैंने बताया ना, जो यहाँ पे हमारा ये बीच का होता है ये वाले फिल्टर, इसको चेंज करना पड़ता है, हटाओ नया लगाओ फिर हम अगेन फिल्टर करते हैं, इस वजह से ये थोड़ा एक्सपेंसिव हो जाता है। अब हमारा चौथा यहाँ पे है membrane filter के बारे में। तो membrane filter वही सिंपल जो आज तक हम देखते आए हैं हमारे कॉलेज वगैरह में होते हैं, उसी तरह ये हमारे सिंपल filtration होते हैं। अब ये हमारे मतलब डिफरेंट डिफरेंट टाइप के होते हैं। एक तो हमारे सिंपल फिल्टर पेपर है, वो आप देख लेंगे तो आपको बहुत ईजी होगा। तो मैंने यहाँ सिंपल एक एग्जाम्पल लगाया, इसका जो मैकेनिज्म है वो यही हमारा सीव लाइक मैकेनिज्म पे काम करता है, मतलब डालेंगे एक तरह से जो हमारे बड़े पार्टिकल ऊपर अटैच हो जाएंगे नीचे निकल जाएंगे। तो मैंने यहाँ छोटा सा एग्जाम्पल ले लिया, ये हमारा एक membrane filter है। यहाँ से हम स्लरी को जब एंटर करेंगे तो जो हमारा मेन मेन पार्टिकल है, रिटर्न पार्टिकल, वो हमारे ऊपर रह जाते हैं, हमारा लिक्विड लिक्विड है वो हमारा नीचे यहाँ पे गिर जाता है। तो ये हमारा सिंपल क्या है, इसका वर्किंग है। कंस्ट्रक्शन के लिए कुछ नहीं, इसमें जो membrane filter है ये हमारे या तो सेलुलोज का बना होता है या हमारे सेलुलोज एसीटेट का या सेलुलोज नाइट्रेट, तो इन चीज़ों का ये हमारा बना होता है। और ये हमारे ब्रिटल होते हैं, थोड़े मतलब नाजुक टाइप होते हैं, और इनको क्या है ड्राई कंडीशन, सूखे कंडीशन में जो हमारे थोड़े से नाजुक होते हैं। आप देखे होंगे जो लैब वगैरह में हमारे होते हैं membrane filter, filter paper होते हैं, वो बहुत ज़्यादा नाजुक होते हैं, उसको हम अगर ऐसे फाड़ेंगे तो फट भी जाते हैं, तो उनको बहुत ही ध्यान से यूज़ किया जाता है। इस तरह होते हैं। अब ये फिल्टर क्या होते हैं, 50 से 150 माइक्रो का थिक होते हैं और इसमें मतलब क्या है 60 सेंटीमीटर तक ये हमारे अवेलेबल होते हैं साइज। इसमें बड़े बड़े आपने देखा होगा हमारे छोटे आते गोल में, फिर कहीं कहीं ये बड़ी बड़ी सीटें भी आती हैं इसकी।
ठीक है फ्रेंड, वर्किंग इसकी क्या है, वर्किंग देख लेते हैं। तो इसमें जो हमारे Membrane filter होते हैं इसमें 400 से 500 मिलियन पोर्स होते हैं, मतलब छोटे-छोटे बहुत ज़्यादा पोर्स होते हैं और उन पोर्स क्या है वो यूनिफॉर्म होते हैं। जब हम इसमें डालते हैं कोई भी स्लरी, आप देखेंगे ईजिली डालेंगे तो हमारे इससे बड़े पार्टिकल है वो हमारे ऊपर रिटेन हो जाएंगे और लिक्विड लिक्विड है वो हमारा नीचे निकल जाएगा। सिंपल ये हमारा है। यूजेस क्या है कि इसे हम स्टेरिलाइजेशन प्रोसेस के लिए यूज़ करते हैं कोई भी एक्वस या ऑयली लिक्विड के लिए। एडवांटेज क्या है कि ये रैपिड है। रैपिड मतलब क्या है, बहुत ज़्यादा फास्ट है, आपको कुछ नहीं करना, बस इसको कहीं पे फिट करना है, ऊपर से आप स्लरी डालेंगे तुरंत हमारा जो लिक्विड है वो नीचे निकल जाएगा, ये हमारा अलग। तो filtration ये बहुत जल्दी हो जाता है। फिर ये हमारा क्या है कि ये डिस्पोजेबल आइटम में अ-, वो अवेलेबल होता है, मतलब क्या है ये हमारे रीयूज़ के लिए नहीं होते। आप इसको यूज करोगे फिर इसको आप फिल्टर को क्या करोगे, फेंकना पड़ता है इसको। तो इससे क्या होता है कि अगर हम अगेन दोबारा इसका यूज करते हैं तो कॉन्टामिनेशन के चांस होते हैं, क्योंकि हमने जो अभी filtration की है उसके थोड़े बहुत पार्टिकल इस पर अटैच रह जाएंगे, फिर हम दूसरी कोई filtration करेंगे तो वो उसके साथ ये मिल जाते हैं। इसलिए क्या है ये डिस्पोजल बनाए जाते हैं, मतलब यूज करो और फेंक दो, मतलब कहीं फेंक दो। तो इससे क्या है कि इसमें कॉन्टामिनेशन के चांसेस कम होते हैं। डिसएडवांटेज यही है इसका कि ये हमारे ऑर्गेनिक जो हमारे सॉल्वेंट होते हैं उनको हम इसमें फिल्टर नहीं कर सकते, जैसे अल्कोहल हो गए, कीटोन हो गए, ईस्टर हो गए, क्लोरोफॉर्म हो गए, इन चीज़ों को। और एक डिसएडवांटेज आप ये भी भूल सकते हैं कि ये हमारे रीयूज़ के लिए नहीं होता, मतलब हम इसको यूज करके फेंक देते हैं। लास्ट हम अपना देखते हैं seitz filter के बारे में। तो इसका प्रिंसिपल भी हमारा वही है, सीव लाइफ मैकेनिज्म पे हम डालेंगे, हमारे जो सॉलिड रेजिड्यू है सॉरी वो हमारे ऊपर अटैच रह जाते हैं और लिक्विड लिक्विड हमारा पास हो जाता है। लेकिन यहाँ पे स्पेशल टाइप क्या है कि इसमें हम एस्बेस्टस पैड फिल्टर का यूज़ करते हैं। कंस्ट्रक्शन यही है, अगर आप सिंपल देखें तो ये हमारी अलग अलग तरह की होती है। इसमें हमने ये वाला पेपर यूज़ किया, हम चाहें इसको और भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप में यूज़ कर सकते हैं। बस हमारा जो ये है एस्बेस्टस फिल्टर पैड, इसका हमने यहाँ यूज़ करके आपको दिखाया है। अब क्या है कि ये एक पैड एक ये कंसिस्ट करता है पैड को, कंस्ट्रक्शन इसकी है जो क्या होता है हमारा कंप्रेस्ड बना होता है एस्बेस्टोस का, जो हमारा एज ए filter media यहाँ पे हम यूज़ कर रहे हैं। इसके बाद ये अपर यहाँ पे एक अपर पार्ट है, इसमें हम क्या करेंगे अपना स्लरी फिल्टर करेंगे। एक हमारा लोअर पार्ट है जो फनल लाइक स्ट्रक्चर आप देख रहे होंगे, फनल की तरह दिख रहा है, इसमें से हमारा क्या है लिक्विड नीचे निकल जाता है। सिंपल है। और जो हमारे नॉर्मल साइज का जो बताया गया है वो ये है कि ये टू एम एम के करीब थिक होता है, मतलब मोटा इसकी ये चौड़ाई ये टू एम एम के करीब होती है। ठीक है फ्रेंड, अब हम इसकी अगर वर्किंग समझ लेते हैं तो वर्किंग इसकी ये कहती है कि स्लरी को हम ऊपर से डालेंगे, सिंपल स्लरी को फिल्टर करेंगे, उसके बाद हो क्या जाएगा हमारा जो डिपॉजिट हो जाए स्लरी है हमारी इस पर, आप ऐसे ही समझ लीजिए हमने यहाँ स्लरी डिपॉजिट की, हमारी जो स्लरी पहले इसके ऊपर आ जाएगी, फिर हमारे यहाँ से धीरे धीरे लिक्विड जो है नीचे निकल जाएगा और जो हमारे सॉलिड रेजिड्यू हैं बड़े बड़े वो हमारे यहाँ ऊपर रह जाएंगे। सिंपल ये ऐसे इसकी वर्किंग है। यूजेस क्या है कि ये हमारी स्टेरलाइज filtration में यूज़ होती है, मतलब जो स्टेरलाइज कंडीशन होती है, स्टेरलाइजेशन कंडीशन उनमें यूज़ होती है।
एयर Filtration के लिए भी इसको यूज़ करते हैं। जो आपने देखे होंगे असेप्टिक एरियाज होते हैं, इन सब में जो एयर फिल्टर होती है उसमें हम ये वाले फिल्टर पेपर लगा सकते हैं, seitz filter वाले। ठीक है फ्रेंड, एडवांटेज क्या है कि सिंपल यूज़ के लिए आपने देखा बहुत ज़्यादा सिंपल है। दूसरा क्या है, विस्कस सॉल्यूशन में हम इसको यूज़ कर सकते हैं। डिसएडवांटेज क्या है कि ये डेलिकेट होता है थोड़ा और फ्रेजाइल होता है, मतलब थोड़ा सा नाजुक होता है। अगर हम इसको ज़्यादा फोर्स लगा देंगे या ज़्यादा मजबूत हम कोई भी वो डालेंगे, जैसे हमने विस्कस सॉल्यूशन डाला जो ज़्यादा भारी निकला या ज़्यादा अमाउंट में डाला, तो हमारा जो filter media है उसके टूटने के चांस होते हैं। ठीक है, दूसरा क्या है कि हमको ये नया फिल्टर जो मैंने बताया ये रीयूज़ नहीं होता है, आपने एक बार यूज़ कर लिया फिर आपको ये चेंज ही करना पड़ता है। तो I hope आप लोगों को ये सारा का समझ आ गया होगा। अब हम नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्दी सेंट्रीफ्यूगेशन को स्टार्ट करेंगे, तो मिलते हैं आपसे बहुत जल्द। और आपको जो भी नोट्स चाहिए होंगे वो सारे के सारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, हमारे टेलीग्राम चैनल पे भी हैं, तो आप जाके एक बार जरूर विजिट करें। तो तब तक के लिए thank you, take care, bye bye.